पार्टनर मिलने को रात दिन तड़पेगा। जी हाँ मित्रों, एक ऐसा उपाय, एक ऐसा टोटका जिसे आप कर लें। दो लोगों के बीच, pati_patni, premi_premika, अगर उनके बीच, उनके मध्य कुछ भी संबंध ऐसा खराब चल रहा है कि उनके बीच तनाव रहता है, दोनों एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं, दूरी इस प्रकार की बन गई है कि बातचीत भी बंद हो गई है, नाराजगी इतनी बढ़ गई है कि सामने वाला इंसान, सामने वाला व्यक्ति, पुरुष या स्त्री कोई भी आपको छोड़कर जा रहा है, या यूं कह लीजिए कि वो किसी और से आकर्षित हो रहा है और आपका साथ छोड़ रहा है। मित्रों, एक बहुत ही शक्तिशाली उपाय है ये जो हम आपको बताएंगे। मात्र तीन लहसुन की कलियों से ये उपाय हो जाता है। वीडियो में दिखाई गई है। बड़ा सरल सा उपाय है। इस उपाय को आप एक बार अवश्य करें और आप पाएंगे अपने उस साथी को वापस। पूरे विश्वास, पूरे यकीन से आप इस उपाय को करें। आपका प्यार, आपका पार्टनर हमेशा के लिए आपसे जुड़ जाएगा। जीवन भर सिर्फ आपके बारे में सोचेगा, आपकी चिंता करेगा, आपकी परवाह करेगा और जो आप कहोगे वही वो करेगा। तो आइए मित्रों, जानते हैं किस प्रकार से आपने ये उपाय कर लेना है। जैसा कि बताया, इसकी क्रिया विधि बड़ी ही सरल है। इसे आपने किस प्रकार से करना है, उपाय को आप शुक्रवार के दिन नहीं करेंगे और अन्य किसी भी दिन कर सकते हैं। फ्राइडे के दिन आपने ये उपाय नहीं करना है। आप लहसुन की तीन कली जैसी दिखाई गई हैं, छिलके समेत हों, छिलका उतर भी रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, परेशानी की बात नहीं है, लेकर एक स्थान पर बैठेंगे। साथ में आप एक कागज रख लें, सफ़ेद साफ कागज हो, लिखने योग्य हो, आगे पीछे कुछ उसमें पहले से ना लिखा हो, कटा फटा ना हो, एक आकार में ठीक फटा हुआ कागज हो। उसमें आपने अपने उस प्यार का नाम लिख देना है, नीचे आप अपना नाम लिखेंगे। तीनों लहसुन की कलियां अपने सीधे हाथ में हथेली पर रखेंगे, उल्टे हाथ से उठा लें, एक एक करके तीनों कलियां अपने सीधे हाथ पर रख दें। कागज को उल्टे हाथ पर पकड़ लें, सर अंगूठे और उंगली से पकड़ लें, और जो सीधा हाथ है उसको तीन बार अपने सर पर घुमा लें, सर के चारों तरफ घुमा लें, उतार लें। उसके बाद आपने क्या करना है, जो तीनों कलियां हैं वो आपकी हथेली पर ही रहेंगी। सामने की तरफ आपने हथेली रखनी है सीधे हाथ की जिसमें लहसुन है, और जो आपके हाथ में कागज है वो वैसा ही रहेगा जैसे। अब आपने आंखें बंद करनी है, उस व्यक्ति को जिसके लिए भी आप ये उपाय कर रहे हैं सोचना है।
विचारना है ठीक प्रकार से, और जब आप उसे ठीक प्रकार से सोच लें, मन में अपने उसकी तस्वीर ले आएँ, तब आपने एक mantr का उच्चारण करना। mantr को आपने सात बार बोलना है और बताए गए तरीके से बोलना है। बड़ा ही शक्तिशाली mantr है, इसको आप पहले ही याद कर लेंगे। ओम वशः वशः अमुक सप्त सह स्वाहा। ओम वशः वशः अमुक सप्त सह स्वाहा। ये mantr आपने उच्चारित करना है सात बार। अमुक के स्थान पर पहले उस व्यक्ति का नाम लेंगे, फिर अपना नाम लेंगे। चाहे इसे पुरुष कर रहा है या स्त्री कर रही है, पहले आपने उसी का नाम लेना है जिसके लिए आप उपाय कर रहे हैं। ये जब आपने mantr सात बार बोला, उसके बाद आपने क्या करना है, जो तीनों लहसुन के दाने हैं, कागज को आप नीचे रखें। ये विशेष ध्यान रखें कि जिस समय उपाय करेंगे कागज को नीचे किसी कपड़े पर या किसी पात्र आदि पर रखेंगे, सीधे ज़मीन पर नहीं रखना है। तो कागज को ज़मीन पर रखें और जिस तरफ नाम है वो आपकी तरफ रहेगा। जो लहसुन है वो एक एक करके, आपके सीधे हाथ में लहसुन है, एक एक करके आपने उस कागज़ पर रखने हैं। और एक लहसुन का कली जब आप रखेंगे तो नाम लेंगे अपने प्यार का, दूसरी रखेंगे उसका नाम लेंगे, तीसरी रखेंगे फिर नाम लेंगे तीसरी बार। उसके बाद आपने इस कागज़ की एक पुड़िया बना लेनी है। इस कागज़ की पुड़िया को आपने पाँच मिनट कम से कम अपने पास रखना है। अपने पास से अर्थ है अपने हाथ में रख लें, जेब में रख लें, कहीं भी रख लें, अपनी जगह छोड़ दें, खड़े हैं उस स्थान से और इसे अपने पास रखे रहें, आपसे छुला रहे। उसके बाद आपने घर से बाहर जाकर, जब आपके पास समय है ठीक ठाक, आप इसे चाहें तो उसके बाद कहीं पर संभाल भी सकते हैं। अगर आप कुछ देर में निकलना चाहते हैं तो भी आप कुछ देर बाद निकल सकते हैं, कोई बंदिश नहीं है। आप बाहर जाएंगे घर से और घर से बाहर जाकर किसी पेड़, किसी पौधे या किसी दीवार के किनारे से छोड़कर वापस आ जाएं। जब वापस आए तो दोबारा आप पीछे मुड़कर जिस तरफ आपने ये लहसुन की कलियां रखी हैं वहां नहीं देखेंगे। घर आने के बाद अपने हाथ मुंह पैर अच्छे से धो लें। अगर कोई इसे रात के समय कर रहे हैं तो अगले दिन आप इसे रख सकते हैं।